प्यारे बच्चों, हम लोग मीन, मीडियन, मोड का इस्टडी कर रहे हैं, देखिए, बोर्ड पर कुछ प्राब्लम्स है, जिसको हम वन बाई वन साल्व करेंगे, देखिए, एक्चों में जो फर्स्ट प्राब्लम्स है, उसको मैं पढ़ रहा हूँ, और ध्यान दीजिए, देखिए, यह जो नम्बर्स है, इनका मीन यम है, दो नम्बर्स थ्री, टू, फोर, टू, थ्री, थ्री, पी, हैब मीन, यम माइनस वन, मतलब जो यह नम्बर्स है, उनका मीन यम माइनस वन है, एंड, मीडियन क्यू, देखिए, इसका मीडियन क्यू है, देखिए, इसका यह जो आपजर्वेशन्स है, इनके जो मीन है, है मैंस–1 है एंड मीक्ट यक्यू है इसका मेडिय है क्यू है चलिए कोई बात नहीं फाइड पी है भी भल्हला हमें प्लाईड आउट करना है जाग वाइड sich औड कundy लोना मीटीर आंड करना항 है उसको मैं यहां पर नोट डाउन कर रहा हूं देखिए 1 7 5 3 4 4 देखिए एक्ट्वल में यह जो जो भी नंबर्स है उसको मैंने यहां पर नोट कर लिया अचा इसका जो देखिए मीन आफ दिस नंबर्स इज यम इसका मतलब यह हुआ कि मीन यह मीन जो है यह गी बेन है तो मीन का जो फार्मूला ओता है सम आफ सम आफ deaf टॉर्मस सम आफ терमस देखिए बहुत ही जी मैं बता चुका हूँ अपार नंबर आफ अफ नंबर आफ टॉर्मस नमबर आफ टर्म तो देखिए यह मीन को यम यम से डिनोट करने को कहा देखिए मीन यम आए तो यम हमने लिख दिया तो 1 प्लस 7 प्लस 5 प्लस देखिए 3 प्लस 4 प्लस 4 अपान देखिए ध्यान दीजिए एक्षुल में 1 2 3 4 5 6 नमबर आफ टर्म जो है 6 है अब आप क्या करिए यम इक्वल टू इन सबको एड कर लेंगे इन सबको क्या करेंगे एड तो 1 8 5 13 16 20 24 कितना हुआ एड हो करके 24 अपान 6 तो देखिए यम की वैलू फाइंड आउट हो गया देखिए हमारा जो यम की वैलू फाइंड आउट करना था यह 4 फाइंड आउट हो गया अब जड़ा ध्यान दीजिए जो सेकंड आपजर्वेशंस है यह है आपका 3 देखिए 2 4 2 3 3 आइंड पी देखिए ध्यान फिर से पर जरूर जो है इसको मैच कर लिया जाता है 3 2 4 2 3 3 3 तो यह आपजर्वेशंस जो है एक्शन में 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 मैच करना बहुत जरूरी है पॉपज कर यह आपको यह से यहां ततक करने में कोई प्राब्लम जो है कोई ऑफ्यर्वैशन छूट गया तो आपका प्राब्लम साल नहीं होगा ञाश्र हो जाएगा चलीए कोई बात नहीं तो हम लोगों giorno का यहां पर इस इसकेस में तो में जो मीन का जो फार्मूला होता है सवाफ ट्रम्स अपान नंबर आफ ट्रम्स तो हम लोग क्या करेंगे मीन इस में जो है mean given Y-1 तो Y-1 is equal to sum of term में देखिए 3 plus 2 plus 4 plus 2 plus 3 plus 3 plus P upon 7 अभी मैं count किया था 7 तो देख दिए actual में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो मैंने जो है उसको सब का sum कर दिया अब हम लोग क्या करें, 3, 2, 5, 4, 9, 2, 11, 3, 14, 3, 17, तो इसका मतलब यह हुआ, ध्यान दीजिए, यह माइनस 1 इक्वल टू 17 प्लस P, अपान 7, अपान 7, देख लिजिए, यह पर और अड़ कर लिजिए, 3, 2, 5, 9, 11, 3, 14, और 3, 17, तो 17 प्लस P भाई 7, तो यहां की बैलू आप पुट अप करेंगे, तो यहां यहां की बैलू क्या होगी, 4, 4, find out था, 4 माइनस 1 इक्वल टू 17 प्लस P भाई 7, ठीक है, तो यह देखिए, आपका, यह 4 माइनस 1, 3, और यह 7, 21, तो यह हो गया, 21 इक्वल टू 17 प्लस P, तो देखिए, इस तरह से भी आपका P इक्वल टू 4, जो हैंसर, आप यहां, तो देखिए, एक्वल में, जो है, यहां की वै जो है, थोड़ा हम नीचे किये, कोई बात नहीं, तो आप जो है, इसको देखिए, इस तरह से कर लीजिए, तो आपका इंसर P का वैलू 4 आगया, तो हमको देखिए, आप, find the P, तो P का वैलू हमारा 4 आगया, अब आप जो है, क्या करता है, क्यूं फाइंड आउट करना है, Q, तो Q क्या है, मीडियन, Q क्या है, मीडियन, तो P के जगह पर, देखिए, आप देखिए, P के प्लेस पर हम लोग फोर रख देंगे, यही नाप जर्वेशंस है, और इसका मीडियन का इलूपलेट करना है, तो देखिए, मैं भार-भार कहा हूं, कि कभी भी मीडियन, find out करन के लिए, इसको ascending order में जरूर लिखना पड़ेगा, अब तब जा करके आप formula लगाएंगे, तो यह जो है, देखिए, actual में two, two, देखिए, टूट, दो बार है, इसके बाद three, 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 देखिए, three, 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 और इसके बाद four and four, तो हमने जो है, इसको arrange कर दिया, अब number क्या है, यहन की value seven है, तो इसका मतलब q equal to, देखिए, median को q से denote किया है, तो q equal to, यहन प्लस one by two, यह तर्ण, तर्ण, देखिए, तो that is q equal to, यहन की value seven है, तो seven plus one by two, इसका मतलब यह हुआ, जो है आपका fourth term, क्या होगा, देखिए, fourth term, q equal to fourth term, तो fourth term, अब देखिए, तो q equal to fourth term क्या है, देख लिया जाए, one, two, three, four, तो fourth term क्या है, three है, तो इसका मतलब median क्या आगया, three, तो हमारा median भी salve होगे है, देखिए, यहाँ पर q का value जो है, हम three put up कर दिये, रख दिये, चाहिए, यहाँ रख दिये, अब हमें क्या कहता है, the mean of p and q, p और q का mean, तो भाई देखिए, actual में, बहुत दिजी है, p, p और q का mean, जब पूछी दिया है, तो देखिए, mean, mean equal to, देखिए, sum of term, sum of, sum of term, यह तो लिखना ही पड़ेगा, upon number of terms, number of terms, देखिए, देखिए, जो sum of term upon number of term, हमने फर्मूला लिख दिया, अच्छा, किसका जो है, mean कैलकुलेट करना है, p and q का, तो p की value 4 आई है, और q का value 3 आया है, तो इसका मतलब यह हो गया, 4 plus 3, और number of term कितने है, 2, number of term 2, तो देखिए, mean, mean equal to, आपका mean equal to, 2, देखिए, यह हो गया, 7.2, तो 3.5, तो mean क्या आगया, 3.5, तो इस तरह से देखिए, मैं बता दूँ आपको, p का value b calculate हो गया, q का value b calculate हो गया, और आपका mean of p and q, यह भी calculate हो गया, तो इस तरह से यह problem जो है, आपका solve हो गया, देखिए, जो second problem है, उसको हम solve करने जा रहे हैं, देखिए, second problem में क्या जो है, बात लिखी हुई है, देखिए, actual me, if mean of the observations, if mean of the observations, जरा ध्यान दीजिए, if mean of the observations, 2, 3, x plus 1, 2x plus 2, 2x plus 5, 7, 10, is 5, is 5, यह कोई भी value ते सकता है, यह ध्यान रखिए, तो find the value of x, and all observations, देखिए, इसमें क्या कहा है, कि आप x की value भी find out करिए, और all observations को भी find out करिए, तो सबसे पहले हम लोग x की value find out करने हैं, तो यह जो है, actual में क्या है, देखिए, mean equal to, mean equal to, some of, some of, some of the terms, some of the terms, upon number of, number of the terms, बहुतीजी बात है, देखिए, तो mean equal to, तो mean के जगह पर five given हैं तो दिखी लिया जाए, plus seven plus ten, देख लीजे, मैंने सारे term को जो है, plus करके लिख दिया, देखिए, फिर से match कर लिया जाए, two plus three, x plus one, two x plus two, two x plus five, plus seven, plus ten, अपान, अपान, ध्यान दिए, number of term, one, two, three, four, five, six, seven, तो number of term को हमने भी note कर दिया, अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए, यह हो गया, 35 equal to, देखिए, cross multiplication, 35, यह जो है, two, three, and one, यह two, and five, seven, ten, इन सबको आइड कर लिजे, तो five, six, eight, 13, और seven, 20, और ten, 30, 30, तो इसका मतलब यह हुआ, इसकी मेलू हा गई, 30 plus, देखिए, यह x, और two x, जो भी है, यह उसमें एड नहीं होगा, तो यह x, two x, three x, और यह two x, five x, तो यहाँ पर हो गया, five x, अचा, अब आपने जो है, देखिए, इसका cross multiplication करी लिया है, तो इसका मतलब five x equal to, 30 जब इधर जाएगा, तो देखिए, 35 minus 30, तो five x equal to, देखिए, यहाँ पर five हो गया, तो x equal to five by five, that is equal to one, तो हमको find out क्या करना था, value of x, तो x equal to one, अब उसके बाद कहता है, कि all observation को भी find out करिए, तो देखिए, first observation two है, second observation three है, third observation one plus one हो जाएगा, तो यह two हो जाएगा, देखिए, यह जो fourth observation है, यह जो है, two into one, two plus two, तो यह four हो जाएगा, आइड देखिए, यह वाला observation, x की महिलू one find out हो चुका है, तो यह आपका two into one plus two, तो यह आपका seven हो जाएगा, और इसके बाद वाल observation seven है, उसके बाद वाला ten, तो हमने जो है, आपको, देखिए, कहता है, all observation को भी find out करिए, तो ठीक है, जो observation find out है, clear, तो मैंने उसको तो देखिए, two, three, इसके बाद जो है यह, जो observations है, इसको आप लोग x की बैलूप उटप करके लिख लीजिए, और यह और यह तो clear ही है, तो इस तरह से यह problem भी हमारा solve हो गया, बहुत easy problem होता है, देखिए, actual में mean, median, mode, यह बहुत easy होता है, इसमें कहीं दिक्कत नहीं आनी चाहिए, इसके बाद next video में, फिर हम जो है numerical solve करके आपको दिखाएंगे, इस video में बस इतना ही धन्यवाद,